हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से लॉकडाउन का पालन कर रहे होंगे। हमने आपके लिए एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट किया था, उत्तर प्रदेश स्पेशल, उसकी ये तीसरी क्लास है। पिछली दो क्लासों में हमने डिस्कस कर लिया था कि लेटीट्यूडनल एंड लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंशन जो यूपी का है वो क्या है। फिर हमने देखा था कि जो हमारे पड़ोसी राज्य हैं, जो हमारे पड़ोसी राज्य हैं वो कौन-कौन से हैं। जैसे हमने नॉर्थ में देखा था नेपाल को, साउथ में देखा था एमपी को, फिर हमने ईस्ट में देखा था बिहार को, और हमने वेस्ट में देखा था किसको, हरियाणा को। और उसके साथ यहाँ पर क्या लगता था, एनसीआर रीजन। ठीक है, सारा ये हमने देख लिया था। आपका जितने भी इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट थे वो मैंने आपको सारे बता दिए थे। जो भी डिस्ट्रिक्ट हैं उनके जो फैक्ट थे वो भी मैंने आपको बता दिए थे। लेकिन आज हम जब मैप पर थोड़ा सा काम करेंगे तब भी थोड़े-थोड़े फैक्ट देखेंगे। ठीक है, अगर आपने पिछला लेक्चर नहीं देखा है तो सबसे पहले जाके आप पिछला लेक्चर देखिए। अब आपको लग रहा होगा कि हम अभी रेगुलर बेसिस पे आपको क्लासेस प्रोवाइड नहीं कर पा रहे हैं। जी हाँ, उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है, हम ऑफिस नहीं जा पा रहे हैं, तो आपको रेगुलर बेसिस पे क्लासेस और सब्जेक्ट की नहीं मिल पा रही हैं। लेकिन जैसे ही ये लॉकडाउन खत्म होता है हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पर क्लासेस स्टार्ट कर देंगे, तो उसकी आप टेंशन मत लीजिए। आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमको कमेंट किया कीजिए, क्योंकि हम हर एक कमेंट का रिप्लाई देते हैं। ठीक है, और अगर आपको बात करना है तो आपको लिए फ़ोन नंबर भी हमने प्रोवाइड प्रोवाइड करके रखा है, तो आप उस पर भी बात कर सकते हैं। ठीक है, आज हम अपनी क्लास को आगे बढ़ाते हैं और आज हमको देखना है एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन ऑफ उत्तर प्रदेश। ठीक है, क्या देखना है, डिवीजन हम देखने वाले हैं, यूपी के डिवीजन, विधानमंडल यूपी के हम देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सारे के सारे आपको याद करना जरूरी नहीं है, ये मैंने आप, रख साइड में लिखे हुए। हमारे पास कितने टोटल अठारह मंडल हैं। कितने हैं, अठारह मंडल हैं। तो अठारह के अठारह आपको याद करना जरूरी नहीं है, जो मेन है वो आपको याद रखना है। लेकिन थोड़ा सा मैप पर वर्क करेंगे ना हम, तो हमको समझ में आ जाएगा कौन सा डिस्ट्रिक्ट कौन से डिवीजन में आता है और कहाँ पर है। तो लोकेशन के हिसाब से भी हम थोड़ा सा नॉलेज ले पाएंगे कि अगर हमारी डायरेक्शन है तो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ डायरेक्शन में कौन सा डिस्ट्रिक्ट कहाँ पड़ता है, कौन सा हमारा डिवीजन कहाँ पड़ता है। उसके बाद थोड़ा सा नज़र घुमाने के बाद आपको पूरे डिस्ट्रिक्ट जो है वो याद हो जाएंगे कौन से डिवीजन में और कहाँ उनकी लोकेशन है। तो अगर आपसे कोई आउट ऑफ बॉक्स क्वेश्चन भी आता है इस टॉपिक से रिलेटेड तो वहां भी आप नहीं फंसेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं सहारनपुर, ऊपर से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, सहारनपुर से। तो यहाँ हम क्या करते हैं, सहारनपुर देख, को देखते हैं। तो सहारनपुर, सहारनपुर में आपको क्या याद रखना है, सबसे पहले कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट आते हैं सहारनपुर में, सहारनपुर में हमारे डिस्ट्रिक्ट आते हैं, एक तो सहारनपुर खुद आएगा, सालमी आएगा और मुजफ्फरनगर आएगा, ठीक है। सालमी, मुजफ्फरनगर और सहारनपुर, तीन डिस्ट्रिक्ट आएंगे हमारे किसमें, सहारनपुर डिवीजन में, ठीक है। फिर सहारनपुर में क्या देखा था हमने, सहारनपुर के बारे में जो आपके फैक्ट थे कि सहारनपुर तीन राज्यों से सीमा बनाता है, यहाँ उत्तराखंड से, इधर थोड़ी सी हिमाचल की भी हमारी सीमा लगती है और यहाँ लगती है किसकी, हरियाणा की सीमा। तो तीन राज्यों से क्या करता है, सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट सीमा बनाता है, ये हमने देखा था। फिर सहारनपुर का जो सालमी है, सालमी है, सालमी अभी कहाँ है, सालमी को एनसीआर रीजन में शामिल किया गया है, ठीक है। यहां तक हमने देखा था। नीचे हम बात करते हैं दूसरा जो हमारा मेन डिस्ट्रिक्ट है वो है हमारा मेरठ। मेरठ जो हमारा दूसरा मेन डिस्ट्रिक्ट है वो हमारा है मेरठ। तो मेरठ में देखिए कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आएंगे, एक मेरठ आएगा, बागपत आएगा, फिर हापुड़ आएगा, गाजियाबाद आएगा, बुलंदशहर आएगा और, और गौतम बुद्ध नगर आएगा। सबसे पहले आपको याद रखना है कि ये जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, ये जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं सारे के सारे, सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट किसके हैं, एनसीआर रीजन के हैं। सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट एनसीआर रीजन में आते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब दूसरा मैं आपको बताऊं कि जो हमारा हापुड़ है, हापुड़ है, हापुड़ क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है। क्या है, सबसे छोटा जिला है, ये आपको याद रखना है। अगर हम गौतम बुद्ध नगर की बात करें तो गौतम बुद्ध नगर जो है उसका सेंटर कहाँ है, नोएडा में। गौतम बुद्ध नगर का हेडक्वार्टर कहाँ है, नोएडा में, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और आपको लोकेशन जरूर याद रखनी है कि कहाँ पर है। अब दूसरी हम बात करते हैं अलीगढ़ की। अगर हम अलीगढ़ की बात करें तो अलीगढ़ में कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट आते हैं, एक तो अलीगढ़ खुद आएगा, फिर कासगंज आएगा, कासगंज के बाद हाथरस आएगा और एटा आएगा। क्या आएगा, अलीगढ़, कासगंज, हाथरस और एटा। इसके बारे में जो मेन फैक्ट है वो आपको याद रखना है कि ये जो है नवीनतम मंडल है। क्या है, नवीनतम मंडल। कब बनाया गया, 2007 में इसको बनाया गया, ठीक है। कितने जिले हैं, चार जिले हैं। इन जिलों के नाम आपको दे देगा, फिर आपको पूछेगा इस, इनमें से कौन सा जिला अलीगढ़ में नहीं आता है, या दूसरे जिलों का एक नाम अलीगढ़ का दे देगा, जैसा एटा का दे दिया, और वो आपसे पूछ लिया कि इसमें से कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जो अलीगढ़ डिवीजन से बिलोंग करता है। तो इस टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आपको क्लियरली याद रखना है कि चार जो है अलीगढ़ में डिस्ट्रिक्ट आते हैं, एक तो अलीगढ़ आएगा, कासगंज आएगा, हाथरस आएगा और एटा आएगा। 2007 में इसको बना के तैयार किया गया, नया मंडल बनाएगा, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं आगरा की। आगरा की, आगरा मंडल में कितने कितने डिस्ट्रिक्ट आएंगे, एक तो आगरा आएगा, मथुरा आएगा, आगरा आएगा, फिरोजाबाद आएगा और मैनपुरी आएगा। क्या आएगा, मथुरा, आगरा, फिरोजाबाद और मैनपुरी। आगरा जो है, आगरा जो है वो दो राज्यों से सीमा बनाता है, यहाँ राजस्थान से, इधर एमपी से। मथुरा भी दो राज्यों से सीमा बनाता है, यहाँ हरियाणा से, यहाँ राजस्थान से। ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये कानपुर की। क्या है हमारा कानपुर डिवीजन, ये हमारा क्या है कानपुर डिवीजन। देखिए सारे के सारे डिवीजन है ना जो हमने अलग कलर से इस मैप में आपको दिखाए हुए हैं, जिससे आपको क्लियरली समझ में आए कौन से डिवीजन में कौन सा डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट आएगा। तो कानपुर की बात करें तो कानपुर में एक तो क्या है फरीदाबाद है, ठीक है, फर्रुखाबाद है, सॉरी फर्रुखाबाद है, एटा है, औरैया है, फिर कन्नौज है, कान-, कन्नौज के बाद कानपुर देहात है और कानपुर नगर है। ये आपको याद रखना है दोनों चीज, कानपुर देहात और कानपुर नगर, ये दोनों डिस्ट्रिक्ट अलग अलग हैं, ठीक है। कानपुर देहात अलग है, कानपुर नगर अलग है, ये चीज आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा क्या, झांसी। नीचे आप जाएंगे थोड़ा साउथ में, साउथ में क्या पड़ता है झांसी डिवीजन। झांसी डिवीजन, झांसी में कौन कौन से जिले आएंगे, एक तो जालौन आएगा, झांसी आएगा और ललितपुर आएगा। कौन कौन आएगा, जालौन, झांसी और ललितपुर। ललितपुर के बारे में आपको क्या याद रखना है कि जो ललितपुर है हमारा वो एमपी से तीन ओर से घिरा हुआ है। ललितपुर एमपी से तीन ओर से घिरा हुआ है। हमारा एमपी कहाँ से, यहाँ से ऐसे आता है, ऐसे आता है और यहाँ आगे तक चला जाता है। तो एमपी से तीन ओर से घिरा हुआ जिला कौन सा है, वो है हमारा ललितपुर, ठीक है। आगे हम बात करते हैं चित्रकूट डिवीजन की। ये हमारा चित्रकूट डिवीजन है। तो चित्रकूट डिवीजन में कौन कौन से जिले आते हैं, एक तो हमीरपुर आएगा, महोबा आएगा, बांदा आएगा और चित्रकूट आएगा, ठीक है। चित्रकूट में मेन चीज आपको याद रखना है कि चित्रकूट डिवीजन जो है उसका जो हेडक्वार्टर है वो बांदा में है। हेडक्वार्टर कहाँ है, बांदा में है, ठीक है। अगला हम बात करते हैं इलाहाबाद की। अगला हम बात करते हैं इलाहाबाद डिवीजन की। तो फतेहपुर सबसे पहला डिस्ट्रिक्ट फतेहपुर, प्रतापगढ़, फिर आएगा कौशाम्बी और इलाहाबाद। क्या आएगा, फतेहपुर, प्रतापगढ़, कौशाम्बी और इलाहाबाद। इतने डिस्ट्रिक्ट कहाँ आने वाले हैं, ये हमारे डिस्ट्रिक्ट कहाँ आने वाले हैं, इलाहाबाद में। अब आपको इलाहाबाद के बारे में सबसे मेन थिंग तो पता ही होगी कि यहाँ पर क्या है, यमुना, यमुना और गंगा का क्या है, मिलन बिंदु है। क्या है, संगम होता है हमारे यमुना और गंगा का, ठीक है। आगे चलते हैं, जो हमारा डिवीजन है वो देखते हैं। तो देखिए ये हमारा क्या है, मिर्जापुर डिवीजन। क्या है अगला हमारा क्या है, मिर्जापुर डिवीजन। तो मिर्जापुर डिवीजन की बात करें तो भदोही, भदोही, मिर्जापुर और सोनभद्र, ये तीन डिस्ट्रिक्ट आते हैं काय में, मिर्जापुर डिवीजन में आते हैं। और आपको एक बात और याद रखना है, जो हमारा जो ये बुंदेलखंड का एरिया है, जो हमारे बुंदेलखंड का एरिया है, यही हमारा मिनरल रिच क्षेत्र है। क्या है, मिनरल रिच क्षेत्र है। जितना भी हमारा खनिज संपदा पाई जाती है वो कहाँ पाई जाती है, वो इस एरिया में पाई जाती है, बुंदेलखंड के एरिया में पाई जाती है, ठीक है। वैसे हमारे पास ज़्यादा खनिज संपदा है ही नहीं, यूपी के पास उतनी ज़्यादा खनिज संपदा है ही नहीं, क्योंकि जो हमारे पास खनिज संपदा के लिए जो साधन होता है वो होता है चट्टानी इलाका, ठीक है। चट्टानी इलाका चाहिए पड़ता है, वहाँ पर खनिज संपदा पाई जाती है, लेकिन हमारे पास उतना चट्टानी इलाका नहीं है। हमारे पास ज़्यादातर क्या है, मैदान है, बहुत बड़ा बड़ा मैदान है।
ठीक है। तो टोटल जो इंडिया है, इंडिया की टू परसेंट, इंडिया की मात्र टू परसेंट खनिज संपदा कहाँ मिलती है? यूपी मिलती है, मात्र टू परसेंट, ठीक है। आगे हम बात करते हैं, हमारा जो अगला डिस्ट्रिक्ट है हमारा है, देखिए वाराणसी मंडल। क्या है? वाराणसी मंडल। कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आएंगे? एक तो गाजीपुर आएगा, जौनपुर आएगा, वाराणसी आएगा और चंदौली आएगा। कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आएंगे? गाजीपुर, जौनपुर, वाराणसी और चंदौली। ये सारे डिस्ट्रिक्ट कहाँ से आने, कहाँ आने वाले हैं? हमारे वाराणसी डिवीजन में आने वाले हैं। उसके आगे हम देखते हैं जो ऊपर जो लगा हुआ है वो हमारा क्या है? आजमगढ़। क्या लगा है? आजमगढ़। इसके जस्ट ऊपर वाराणसी के कौन सा डिवीजन है? आजमगढ़। तो आजमगढ़ में कौन कौन से डिवीजन डिस्ट्रिक्ट आते हैं? एक तो आजमगढ़ खुद आएगा, फिर मऊ आएगा और बलिया आएगा। बलिया के बारे में आपको क्या रखना है? ये हमारा निकास द्वार किसका है? गंगा नदी का। गंगा नदी यहाँ से क्या हो जाती है? बाहर निकल जाती है, ठीक है। ऊपर हम बात करेंगे तो ये जो हमारा डिस्ट्रिक्ट ये है गोरखपुर। कौन सा डिवीजन है? गोरखपुर डिवीजन। ये हमारा गोरखपुर डिवीजन। तो गोरखपुर डिवीजन में कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आएंगे? एक तो महाराजगंज आएगा, एक तो आएगा महाराजगंज, फिर आएगा हमारा गोरखपुर, फिर गोरखपुर के बाद आएगा देवरिया और फिर कुशीनगर। क्या आएगा? कुशीनगर। क्या आएगा? देवरिया के बाद कुशीनगर। क्या आएगा? कुशीनगर। इसमें आपको क्या याद रखना है कि सबसे पहले तो गोरखपुर जो है हमारा सबसे ज्यादा बारिश वाला क्षेत्र है, इसको आगे हम डिस्कस करने, करने वाले हैं। तो महाराजगंज जो है, महाराजगंज इंटरनेशनल और नेशनल दोनों बॉर्डर बनाता है, ठीक है। नेशनल बॉर्डर बिहार के साथ बनाता है और इंटरनेशनल बॉर्डर नेपाल के साथ बनाता है। तो नेपाल के साथ भी महाराजगंज बॉर्डर बनाता है और बिहार के साथ भी महाराजगंज बॉर्डर बनाता है। ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। आगे हम बात करें तो देखो इसके जस्ट ऊपर हमको कौन सा डिवीजन मिल रहा है? कौन सा डिवीजन मिल रहा है? बस्ती। क्या मिल रहा है? बस्ती। तो कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आते हैं? एक तो सिद्धार्थनगर आएगा, बस्ती आएगा और नीचे आपको छोटा सा क्या दिख रहा है? संत कबीरदास नगर। क्या दिख रहा है आपको? संत कबीरदास नगर। ये सारे डिस्ट्रिक्ट कहाँ आएंगे? ये सारे डिस्ट्रिक्ट आएंगे हमारे बस्ती डिवीजन में। अगला हम देखें तो हमारे पास ये है गोंडा वाला इलाका। क्या है? गोंडा वाला। अब ये जो डिवीजन है इसका नाम क्या है? अलग है। क्या है इसका नाम? देवी पाटन। क्या है? देवी पाटन। क्या है? देवी पाटन। लेकिन इसका जो हेडक्वार्टर है, हेडक्वार्टर कहाँ है? गोंडा में। हेडक्वार्टर कहाँ है? गोंडा में। लेकिन नाम क्या है इसका? नाम हमारा है देवी पाटन मंडल। क्या है डिवीजन का? देवी पाटन मंडल नाम क्या है इस डिवीजन का। और हेडक्वार्टर कहाँ है? गोंडा में। हेडक्वार्टर कहाँ है? गोंडा में, ठीक है। अगला जो हम मेन डिवीजन हम बात करने वाले हैं वो है हमारा लखनऊ। क्या है हमारा? लखनऊ। लखनऊ में सबसे पहले याद रखेंगे आप कि ये जो डिवीजन है हमारा, ये सबसे बड़ा डिवीजन है। लखनऊ डिवीजन जो है यूपी का सबसे बड़ा डिवीजन है, ठीक है। कौन कौन से जिले आते हैं? एक तो लखीमपुर खीरी आएगा, और लखीमपुर खीरी जो है सबसे बड़ा क्या है? डिस्ट्रिक्ट है, सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है हमारे यूपी का लखीमपुर खीरी। तो लखीमपुर खीरी आएगा, हरदोई आएगा, सीतापुर आएगा, सीतापुर के बाद उन्नाव आएगा, उन्नाव के बाद लखनऊ आएगा, और लखनऊ के बाद आपको नीचे क्या दिख रहा है? रायबरेली। क्या दिख रहा है? रायबरेली। तो ये सारे किसमें आएंगे? ये हमारे आएंगे, ये हमारे आएंगे लखनऊ डिवीजन में। कहाँ आएंगे? लखनऊ डिवीजन में। तो ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद हम बात करते हैं कि ये हमने एक छोड़ा है फैजाबाद डिवीजन। क्या छोड़ा है? फैजाबाद डिवीजन। तो फैजाबाद डिवीजन में कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आएंगे? एक तो फैजाबाद खुद आएगा, फिर आएगा बाराबंकी, अमेठी, फिर सुल्तानपुर, सुल्तानपुर के बाद अंबेडकर नगर और फैजाबाद। ये हमने सारे डिवीजन किसके देख लिए? ये हमारे सारे डिस्ट्रिक्ट कहाँ हैं? फैज, फैजाबाद डिवीजन में है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं, देखिए ये जो आपको दिख रहा है ये कौन सा डिवीजन है? ये हमारा है बरेली। क्या है? बरेली डिवीजन। तो बरेली में क्या आएगा? पीलीभीत आएगा, पीलीभीत में आएगा, फिर बरेली आएगा, बरेली के बाद बुरहान आएगा, बुरहान के बाद आएगा शाह शाहजहांपुर। क्या है? शाहजहांपुर। क्या है? शाहजहांपुर, ठीक है। ये सारे जो डिस्ट्रिक्ट हैं वो कहाँ आएंगे? बरेली डिवीजन में आएंगे। अब बरेली डिवीजन में आपको पीलीभीत के बारे में क्या याद रखना है कि जो पीलीभीत है वो भी क्या बनाता है? इंटरनेशनल और नेशनल बॉर्डर बनाता है। नेशनल बॉर्डर यहाँ उत्तराखंड के साथ और इंटरनेशनल बॉर्डर किसके साथ? नेपाल के साथ इंटरनेशनल बॉर्डर बनाता है क्या? पीलीभीत, ठीक है। ये आपको याद रखना है। जो हमारा बरेली है, बरेली हमारा जो है, आगे चल के हम डिस्कस, डिस्कस करेंगे कि बरेली हमारा सबसे ठंडा क्षेत्र है। क्या है? सबसे ठंडा डिस्ट्रिक्ट है हमारा बरेली। अगर हम मुरादाबाद, हम बात करें मुरा, मुरादाबाद डिवीजन की, ठीक है, तो मुरादाबाद डिवीजन में क्या क्या आएगा? कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आएंगे? एक तो मुरादाबाद खुद आएगा, फिर रामपुर आएगा, रामपुर आएगा, अमरोहा आएगा, अमरोहा के बाद बिजनौर आएगा, बिजनौर के बाद आएगा संभल, बिजनौर के बाद क्या आएगा? संभल आएगा। बिजनौर के बारे में आपको क्या याद रखना है कि ये जो हमारा है, ये जो हमारा है वो क्या है? प्रवेश द्वार है। किसका? गंगा नदी का। क्या है? प्रवेश द्वार है गंगा नदी का। गंगा नदी का प्रवेश द्वार कौन है हमारा? बिजनौर डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। ये सारे के सारे हमने क्या कर लिए? डिवीजन हमने डिस्कस कर लिए। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट डिवीजन देखते हैं कि जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो कौन कौन से, ठीक है।
तो सबसे पहले लखनऊ, सबसे पहले लखनऊ, ये हमारा क्या है, सबसे लार्जेस्ट, सबसे बड़ा डिवीजन, और सारे के सारे हम चार पांच जो हैं वो बड़े डिवीजन ही देखने वाले हैं। तो लखनऊ, लखनऊ के बारे में आपको मैंने बता दिया, ये हमारा लखनऊ है, ठीक है। कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आते हैं, तो हरदोई आता है, लखीमपुर खीरी आएगा, लखनऊ आएगा, रायबरेली आएगा, सीतापुर आएगा और उन्नाव आएगा। ये सारे के सारे छह, कितने, छह डिस्ट्रिक्ट कहाँ आएंगे, छह डिस्ट्रिक्ट कहाँ आएंगे, ये हमारे आएंगे लखनऊ डिवीजन में आएंगे, ठीक है। आग, आ, आगा हम अगला देखें तो कौन सा है, कानपुर। अगला हमारा कौन सा है, कानपुर डिवीजन। ये हमारा कानपुर डिवीजन। कानपुर डिवीजन में कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं, औरैया, एटा, फिर है फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर और कानपुर देहात और कानपुर नगर। कौन है, कानपुर देहात अलग है और कानपुर नगर अलग है। ये दोनों डिस्ट्रिक्ट आएंगे, काय में आएंगे, कानपुर डिवीजन में आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें तो ये हमारा तीसरा बड़ा मंडल क्या है, मेरठ। तीसरा बड़ा मंडल क्या है, मेरठ। मेरठ में कितने भी डिस्ट्रिक्ट आएंगे, छह डिस्ट्रिक्ट आएंगे। तो हमारे जो तीन बड़े मंडल हैं उनमें कितने डिस्ट्रिक्ट हैं, छह छह डिस्ट्रिक्ट हैं, ठीक है। मेरठ डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन सा, मेरठ मंडल में कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं, तो एक बागपत, बुलंदशहर, गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, मेरठ और हापुड़। ये कितने, कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं, ये डिस्ट्रिक्ट आते हैं हमारे मेरठ डिवीजन में, ठीक है। आगे हम बात करें फैजाबाद डिवीजन की, तो फैजाबाद में क्या क्या आएगा, अंबेडकर नगर आएगा, बाराबंकी आएगा, फैजाबाद आएगा, सुल्तानपुर आएगा और अमेठी आएगा। सुल्तानपुर आएगा और अमेठी आएगा। कौन सा है फैजाबाद, ये हमारा फैजाबाद, ये हमारा फैजाबाद है, ठीक है। चौथा बड़ा डिवीजन, ठीक है। पांच डिस्ट्रिक्ट आएंगे। फिर पांच डिस्ट्रिक्ट अगले वाले में भी आएंगे, क्या है, मुरादाबाद। मुरादाबाद में भी कितने आएंगे, पांच डिस्ट्रिक्ट आएंगे। कौन कौन से हैं, तो सबसे पहला बिजनौर, गंगा नदी का प्रवेश द्वार, अमरोहा, मुरादाबाद, रामपुर और संभल। रामपुर और संभल ये हमारे काय में आएंगे, मुरादाबाद डिवीजन में आएंगे, ठीक है। ये हमने देख लिया। तो ये तो सारे जितने अभी मेन मेन डिवीजन थे वो हमने देख लिए। ये थोड़े से गड़बड़ हो गई स्लाइड, तो मैं आपको इसमें बता दूं कि क्या देखना है हमको, डिवीजन देखना है। Those division named separately of headquarter, ठीक है, जिसका नेम अलग है और हेडक्वार्टर अलग है, वो हमको मंडल देखना है। तो एक तो हमारा देवी पाटन है, देवी पाटन है, देवी पाटन का जो हेडक्वार्टर है ये तो पूरा ही गड़बड़ होगी, गोंडा में आता है। देवी पाटन का हेडक्वार्टर कहाँ आता है, गोंडा में आता है। और जो चित्रकूट है, चित्रकूट का जो हेडक्वार्टर है, चित्रकूट का हेडक्वार्टर वो मैंने आपको कहाँ बताया, बांदा। कहाँ बताया, बांदा। क्या बताया, बांदा। तो बांदा में क्या आएगा, चित्रकूट का डिवीजन आएगा, वो हेडक्वार्टर आएगा। और देवी पाटन कहाँ, कहाँ आएगा, गोंडा में। कहाँ आएगा, गोंडा में। अब जो मैंने आपको कुछ बड़े डिस्ट्रिक्ट बताए हैं, कुछ छोटे डिस्ट्रिक्ट बताए हैं, तो इन सब के लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। जो जिले हैं उनके लिए एक स्पेशल वीडियो रहेगा जिनमें हम सब देखने वाले हैं कि कौन सा जिला है जो बड़ा है, कौन सा जिला छोटा है, फिर जनसंख्या के मामले में कौन सा बड़ा है, कौन सा छोटा है, ये सारे के सारे हम कहाँ देखने वाले हैं, ये हम अलग से एक वीडियो बनाएंगे, उसमें देखेंगे, ठीक है। में कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आएंगे, तो अलीगढ़ में आएगा एक अलीगढ़, एटा, हाथरस और कासगंज, ये सारे जो हमारे डिस्ट्रिक्ट हैं वो कहाँ आएंगे, अलीगढ़ डिवीजन में आएंगे, ठीक है। यहाँ तक हमने देख लिया था। अगला जो है, ठीक है, अगला वीडियो जो रहेगा उसमें हम देखने वाले हैं फिजिकल Division of U.P. क्या देखने वाले हैं, फिजिकल डिवीजन ऑफ।